ये पृत्वी, ये आकास, ये जल, ये पुरा संसार उसके बनाए हुए हैं, जो स्वयम एक सरोवर के छोटे तल में रहता है, अथर वोवेद। ये रॉकेट और ये मिसाइलें उसी के काम हैं, जो उसने कलाम नामा के छोटे से वेक्ति से करवाए हैं। ये कहानी सिर्फ मेरी विजय और मेरे दुखों की कहानी नहीं है, ये कहानी भारतिय वैग्यानिक प्रतिस्ठानों के सफलताओं और असफलताओं की कहानी है, ये कहानी भारतिय वैग्यानिक प्रद्योगी की और दक्षेता की कहानी है, ये किस प्रकार से भारतिय वैग्यानि प्रगती होती है उसकी कहानी है ये कहानी सिर्फ कलाम की नहीं है ये कहानी विज्ञान और अध्यात्म के समनवे की कहानी है दोस्तों आज मैं आपके साथ जिस किताब की चर्चा करने जा रहा हूँ वो किताब है अगनी की उडान अगनी की उडान एक ऐसी पुस्तक है जो उन सभी लोगों को प्रिरिणा से भर देगी जो कहीं न कहीं अपने लक्ष को पाने के लिए प्रिरित हैं वो संघर्स की हर सीमा को पार कर जाना चाहते हैं और अपने लक्ष को पाने की एक तीवर एक्षा एक intense will रखे हुए हैं उनको प्रिरिणा पाने के लिए ये किताब एक मातर किताब उनको पूरे प्रिरिणा से भर देगी कैसे एक व्यक्ती एक छोटा बच्चा कैसे एक छोटी सी जगह से निकल करके देश का सबसे बड़ा वैज्यानिक बनता है और बाद में राश्टपती बन जाता है तो कहानी की शुरुवात होती है डॉक्टर एपीज अब्दुलकलाम के बच्पन से बच्पन में वो लिखते हैं कि हमारे घर में बहुतिक और भावनात्मग दोनों रुप से संपूर्णता थी सुलबता थी सारी चीजों की ऐसा नहीं था कि हम मतलब कमजोर घर से थे या फिर हम बहुत ज़्यादे गरीब थे हमें अपने बेसिक नीड पूरी करने के लिए हमें धर उधर जाना पड़ता था लेकिन हाँ हम बहुत ज़्यादा उच्चवर्ग से नहीं थे इनके पिताजी मुखे इमाम थे मौलवी थे और उनकी काफी इज़त थी वो कहते हैं कि रामेश्वरम में शिव मंदिर की जिस जिस सरद्धा से लोग पूजा करते थे उसी सरद्धा से हम लोग भी इबादत करते थे जिस सरद्धा से हम नमाज पढ़ते थे उसी सरद्धा से नामेश्वरम के शिव मंदिर की पूजा भी हम उसका परिक्रमा किया करते थे बजपन किनकी चार-पांच कहानिया में आपके सुनाओंगा कि जब दूती ये विश्युध लगा तो उसमें ये आठ वर्स के थे और बाजार में इमली के बीजों की अचानक से तेज मांग उठ गई इसका कारण मुझे कभी समझ में नहीं आया मैं इन वीजों को इकठा करता और मस्जिद वाली गली में एक परचुन के दुकान पर बेज देता इससे मुझे एक आना रोज मिल जाता विश्युध की खबरे जलालुदिन मुझे बताते रहते थे जलालुदिन करिस्तिदार थे जो पूरे इलाके में वहीं अंग्रेजी पढ़ लिख सकते थे और उनको सबसे बड़ा गम ये था कि उन्होंने पढ़ाई अपनी जारी नहीं की इसलिए वो कलाम को हमेशा परिद करते थे कि तुम पढ़ो और अपने सपनों को पूरा करो तुम इस छोटी से जगह से निकल करके बड़ी जगह पर जाओ शायद इसलिए ही इस किताब का नाम अगनी की उड़ान रखा गया क्योंकि आपके भीतर जो अगनी है उसको पंख देना पड़ेगा तभी वो अगनी उड़ान भर सकेगी लेकिन जल्दी ही भारत भी मित्र देसों की सुनाओं में सामिल होने का दबाव डाला गया और देस में एक तरकापाद काल भुषित कर दिया गया इसका पहला नतीज़ा इस रूप में सामने आया कि रामेस्वरम स्टेशन पर गाड़ी का ठहरना बंद कर दिया गया ऐसे स्थिती में अखबारों के बंडल रामेस्वरम अधनुसकोडी के बीच रामेस्वरम रोड पर चलती ट्रेंड से गिरा दिये जाते थे तब शम्शु दीन एक दूसरे इस्तिदार को ऐसे मददगार की तलास हुई जो अखबारों के बंडल जहलने और गिरे हुए बंडलों को उठाने में उनका हाथ बटा सके सो भाविक था कि मैं ही मददगार बना इस तरह शम्शु दीन से मुझे पहली तनख्वा मिली आधी शताब्दी गुजर जाने के बाद भी आज भी मैं अपनी द्वारक कमाई पहली तनख्वा पर गर्ब करता हूँ मुझे अपनी पिताजी से विराशत के रूप में जो चीज मिली वो इमांदारी और आत्मानुशासन इमांदारी और आत्मानुशासन ये बात वो आगे लिखते हैं कि जब मैं पढ़ने गया उच्छ सिक्चा के लिए और तब मैं देखा कि जो लोग अपने लक्ष से डेवियेट होते हैं उनके पीछे सिर्फ और सिर्फ यही कारण है कि उनमें अनुशासन की कमी होती है टैलेंड बहुत था लेकिन अनुशासन की कमी की वज़ा से वो अपने लक्ष से डेवियेट हो गये थे मुझे अपने पिता जी से विरासत की रूप में इमानदारी और आत्मनुशासन मिला और मा से इश्वर में विश्वास और करुणा का भाव मिला यहीं गुण मैंने अपने तीनों भाई भानों को विरासत में मिले हुए देखा है बजपन में मेरे तीन पक्के दोस्त थे रामानन सास्त्री, अरविंदन और शिव प्रकाशन तीनों ही ब्रामण परिवारों से थे रामानन सास्त्री तो रामेश्वरा मंदिर के सबसे बड़े पुजारी पक्षीलक्षमन सास्त्री का बेटा था एक बार की बात है कि जब मैं पाचवी कक्षा में बैठता था तब एक दिन एक सिक्षक हमारी कक्षा में आए और मैं टूपी पहना करता था जो मेरे मुसल्मान होने का प्रतीक था कक्छा में हमेशा आगे की पंक्ती में जनेव पहने रामानान सास्त्री के साथ बैठता था नए सिक्छक को हिंदू लड़के के साथ मुसल्मान लड़के को बैठना उचित नहीं लगा और उन्हें मुझे उठा गर के पीछे कर दिया जो रामानान सास्त्री को भी बुरी लगी और मुझे भी बुरी लगी लेकिन हम कर भी क्या सकते थे बाद में हम दोनों ने जा करके अपने अपने पिताओं से इस घटना का जिक्र किया पक्षी लक्षमान सास्त्री जी ने उस शिक्षक को बुलाया और उनको ये सलाह दी उनको ये डाट लगाई कि आप आगे से इन बच्चों के कुमल मस्तस्क में इस तरह की भावनाय नहीं भरेंगे अगर आपको ऐसा करना है तो आप जगा छोड़कर जा सकते हैं फिर उन शिक्षक ने आगे चलकर ऐसा नहीं किया इसके बागे वो लिखते हैं कि रामाना वो अपनी प्रारंभीक पढ़ाई पढ़ने के बाद उच्च शिक्षा के लिए आगे दूसरे स्कूल में जाते हैं इसका रामानाथपूरम में स्वाड्ज हाइ स्कूल में चले जाते हैं स्वाट्ज हाई स्कूल में उनको एक शिक्षक मिले आयादूरे सुलमान आयादूरे सुलमान के विक्तित्तों में एक शिक्षक के अलावा एक प्रेरीत करने वाले विक्तित्तों का जादा गुण था आयादूर शुलमान कहा करते थे कि जीवन में सफल होने और नतीजों को हासिल करने के लिए तुम्हें तीन प्रमुक शक्तिशाली ताकतों का होना जरूरी है वो ताकत हैं इक्छा, आस्था और उमीद सबसे पहले तुम्हारे पास इक्छा होनी चाहिए कि तुम्हारे पास कौन से इक्छा है दूसरी बात कि उस इक्छा के प्रती तुम्हारी आस्था होनी चाहिए एक प्रगढ़ आस्था, एक कठोर तरीकेज़ है मतलब उस आस्था कठोर नहीं कहेंगे जैसे किसे भक्त को भगवान पर आस्था होती है कि भगवान है उसी प्रकार से उस लक्ष के प्रति आपकी आस्था होनी चाहिए और तीसरा उमीद कि अगर आप एक्षा किये हैं और आस्था है तो लक्ष आपको जरूर प्राप्त होगा यही जीवन में सफल होने के लिए तीन ताक्ते अगर आपके पास हैं तो आप सफल हो जाएंगे और सबसे अधिक जरूरी जो चीज है इक्षा स्थारूमीद के लावा कि तुम्हें अपने लक्ष के प्राप्ति के लिए तिवर कामना करने पड़ेगी इंटेंस विल रखना पड़ेगा और ये सीख कलाम को पूरे जीवन याद रही दोस्तों ऐसे तो आगे बहुत सारी कहानिया हैं लेकिन एक कहानी का मैं जिक्र और करना चाहूंगा आपके साथ इस कहानी में कलाम जब विटेक कर लेते हैं मदरास इंस्ट्यूट आप टेक् करें अद दूसरा कि वो डी याडियो में जाए रक्षा मंत्राले में काम करें विज्ञानिक बनें तो वह डोनों का इंट्रविव लेते हैं और उसके लिए पहली बार रमेशुलम से दिल्ली की ताफ आते हैं दिल्ली आ जाने के बाद सबसे पहले उन्होंने ये रक्षा म जब जाते हैं तो वहाँ पर एयर फोर्स का जो कमिशन था कमिशन अधिकारी बनने के लिए उन्होंने एससबी जो आजकल एससबी होता हुँ ओदियाफ और वो लिखते हैं कि उस पूरे इंटर्व्यू में उस पूरे सेसन में इस बात का ज्यादा जोर था कि वो बौधिक छमता से ज्यादा आपके व्यक्तित्तों का आगलन कर रहे थे और व्यक्तित्तों में भी शायरिक व्यक् पूरा निराश हो गये थे क्यूकि इनको यही चाहिए था उदास हो गये थे उदासी में वो जील देखते हैं कि जील कैसे आगे पीछे चल रही है कैसे पानी गिर रहा है है फिर वो देहरादों से रिशीकेश चले जाते हैं रिशीकेश में गंगा की डुपकी लगाते हैं लेकिन फिर भी उनकी उदासी दूर नहीं होती है उन्होंने पड़ रखा था कि साधू जो होते हैं साधू का आसरम जो होता है वो अपनी इंसाइट के द्वारा अंतरग्यान के द्वारा आपके मन की परिस्थिति आपके मन के भावनाओं को जांग जाते हैं तो बगल में ही शिवानन दासरम था और वो साधू जी से मिलते हैं साधू उनको बुला दें कि इधर आओ क्या बात है तो मुदास क्यों हो और सुनो यह मत पूछना कि मैं कैसे जान गया कि तुम उदास हो तो फिर इन्होंने पूछा नहीं कि कैसे जानगे उन्होंने पूछा बताओ क्या कारण है तो बताएगे ऐसा है मैं इनक्रिबू देने गया था वो मुझे बड़ी उमीद थी इसकी होने की क्योंकि इनके मन में तो चल रहा था कि इनकी पढ़ाई के लिए इनकी बहन ने अपने जेवर बेज दिये थे जो भी उनके पास जेवर थे गहने थे वो सब बेज दिये थे कि कलाम पढ़ जाएगा और वो जब जेवर बेच रही थी इनके पढ़ाई के लिए तो भावुक हो जाते हैं और मन में संकल्प करते हैं कि मैं अपनी बहन का रहना है वो अपनी कमाई के द्वारा चुकाऊंगा और इस नौकरी से उनको उमीद थी लेकिन नौकरी इनको नहीं मिलती है तो उन्हें साधू से कहा कि एसा है कि मुझे नौकरी नहीं मिली तब साधू कहते हैं कि इसमें कौन सी बड़ी बात है हो सकता है कि नियती जो है वो तुमसे कुछ दूसरा काम करवाना चाह रही हो एक चीज जो नहीं मिली उसको क्या गम करना है नियती ही तुम्हें यहां तक लाई है तुम्हें रामिस्वरम से दिली दिली से देहरादू, देहरादू से रिशी केस लाई नियती ही तुमसे ये काम करवा रही है नियती को मंजूर नहीं था कि तुम ये काम करो हो सकता है कि नियती तुमसे कोई बड़ा काम करवाना चाहती हो तो अपने रास्ते में जो कुछ भी आए उसे नियती का आसिरवाद समझो और अपने कर्मों को इश्वर के अधीन कर दो कि इश्वर तुम्हायारे सारे कर्मों को देख रहा है और जो तुम्हें मिल जाए उसको उसके इश्वर के प्रशाद के रूप में स्विकार करो ये बाते काफी धंडस बनाने वाली हुई और कलाम को काफी उत्साह उत्साह तो नहीं कहेंगे लेकिन उनको उदासी से छुट क्राणिक के पदपे रॉकेट इंजिनियर के पदपिन का सेलेक्षन हो जाता है तो कभी खुशी कभी गम, कभी गम, कभी खुशी एक में नहीं हुआ तो उनको परिशानी तो थी क्या अधिकारी की नौकरी थी वो छूट गयी अब रॉकेट इंजिनियर का है चलो ठीक है लेकिन इन्होंने कहा कि अब हो सकता है कि नियती मुझसे यही करवना चाहती है तो मैं इसको स्विकार कर लूँ अब मेरे मार्क में नियती जो भी लाएगी उसको मैं स्विकार करूँगा और आगे बढ़ते जाओंगा और यही इनके जीवन का सुत्र बन गया फिर आगे एक कहानी देखिए कि जब यह काम करने लगे तो फिर पहले कानपूर में काम किये फिर बैंगलोर में काम किये बैंगलोर में काम करने के बाद एक दिन एक विक्ति आते हैं और वो कहते हैं जब बैंगलोर में काम करेते हैं तो होरक्राफ्ट नंदी उड़ा रहे थी तो उन्होंने कहा के भई हमें भी उड़ाओ थोड़ा सा थो उन्होंने नंदी होरक्राफ्ट पर उढ़ान भरी और वो एक दियूंको कहते हैं कि ठीक है ऐसा है कि बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलके चले जातें फिर इनको वहां इनका हो जाता है, महाँ पर इनको जब हो जाता है, तब ये इस बात को मान लेते हैं कि अगर वो व्यक्ति नहीं आते, तो हमारा उसमें सेलेक्शन नहीं हो पाता है, फिर उनका सेलेक्शन महाँ हो जाता है, फिर वो वग्यानी के पद पर काम करने लगते हैं, और इनको आगे रॉकेट के लिए रॉकेट उडान के लिए सीखने के लिए फिर नासा भीजा जाता है लेकिन इस पूरी जर्णी में इनका ये ध्यान रहा कि नियती नहीं उस वेक्ती को उन्हाँ पर लाया और नियती ही इनको वहां तक ले गई फिर ये कहते हैं कि मैं अपने जीवन में सुनियूजित तरीके से काम करता था और बहुत अनुशासित तरीके से मैं उन छड़ों में भी दबाओ के गहरे से गहरे छड़ों में भी काम कर लेता था जब लोग काम करना छोड़ देते हैं एक वाक्या ही देते हैं कि तीन दिन के अंदर इनके एक senior ने कहा कि ये काम करके दिखाओ जो 3 दिन में होना महुत मश्किल था और उन्हें ने तीन दिन तक को काम किया और उस senior देखते हैं फिर कहते हैं कि अरे ये काम तुमने कैसे कर लिया दोस्तों, यह मैंने आपको बस 50 पेज तक की कहानी सुनाई है यह मैंने अभी 50 पेज तक की कहानी सुनाई है आपको और पूरी किताब 250 पेज की है तो मेरा यह कहना है कि अगर 50 पेज में हितनी कहानिया मिल गई इतनी पिरणा मिल गई आपको तो 250 पेज़ अगर आप पढ़ेंगे तो कितनी पिरिणा, कितनी कहानी आपको मिलेंगे यह आप कलाम की पूरी जर्मी इस किताब के दौरा जान सकते है कलाम के डॉक्टर एपी जब्दुल कलाम बनने की कहानी है यह अगनी की उड़ान एक समाने व्यक्ति की, एक असमाने व्यक्ति बनने की कहानी है अगनी की उड़ान एक साधान व्यक्ति की, एक विशेस व्यक्ति बनने की कहानी है अगनी उड़ान तो दोस्तों, इस किताब को पढ़िए और प्रिरित होईए कलाम के बंडे मतलब डॉक्टर एपीज अब्दुल कलाम की जैनती पर आप सभी से यही है गुजारिश की आप यूनी एक्जाम साइस से जुड़े रहें और किताबें पढ़ते रहें किताबें आपको प्रेरिद करेंगी आपको द्विलिद करेंगी और आपके भीतर के अगनी को उड़ान देंगी